सेव खाने से पहले जरूर बरतें यह सावधानी लापरवही बन सकती है जानलेवा कहा जाता है कि जो रोज एक सेव खाता है उसके घर कभी डॉक्टर नहीं आता डॉक्टर भी कहते हैं कि सेव जरूर खाना चाहिए बुखार के बाद आई कमजोरी को दूर करने के लिए भी सेव ही खाने की सलहाद दी जाती है लेकिन इस फल को लेकर एक चौकाने वाली बात सामने आई है बताया जा रहा है कि सेव खाने से पहले उसके बीज को सावधानी जरूर हटा देना चाहिए क्यूंकि यह पेट के अंदर जाते ही डहरीला हो जाता है और इससे जान जा सकती है विशेशग्यों का कहना है कि बीज में अमेगडलिन नाम का एक तत्र होता है जो पेट के अंदर पाए जाने वाले इंजाइम के संपर्क में आते ही साइनाइड बनाने लगता है हाला कि जरूरी नहीं है कि ऐसा हो लेकिन अगर कभी साइनाइड बन जाता है तो यह इंसान के बीमार बना सकता है यहां तक कि उसकी मौत हो सकती है आपको बता दें कि साइनाइड अब तक सबसे घातक जहर माना जाता है पोटेशियम साइनाइड का तो आज तक कोई स्वाध ही नहीं बता पाया है कई फलों के बीजों में अमेगडलिन पाया जाता है हाला कि इसके जानलेवा बनने की आशंका कम रहती है फिर भी हमें किसी तरह की लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए अब आप कभी भी से भी आ ऐसा कोई फल जिसमें छोटे छोटे बीज पाय जाते हैं तो उनको ठीक से जरूर हटा लें